आर्यन से बात कर रही
ठीक है, हाय गाइस, मैं नए वीडियो के साथ फिर मैं एक बार हाजिर हुआ हूँ, जिसमें सेना से रिलेटेड वीडियो है, ये लिखित परीक्षा से है ना।
सात
तो देखते हैं क्या इसमें कहा जा रहा है, क्या बताया जा रहा है। तो इसे इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस पर सेना से रिलेटेड अन्य खबरों को लेकर हम आ रहे हैं। ठीक है, इसे जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें ताकि प्रत्येक लेखन तक पहुंच जाए, है ना, प्रत्येक जवान तक पहुंच जाए कि ये एग्ज़ाम क्या होने वाला है, क्या मेडिकल होने वाला है, ताकि सब जानकारी हो जाए, जान जाएं, ताकि उन्हें दिक्कत ना हो तैयारी करने में। तो इसे वायरल कर दें, इस वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों में। तो ठीक है, टाइम नहीं गंवाते हुए फिर मैं इस वीडियो को शुरू कर रहा हूँ कि क्या बताया गया है इसमें।
कहवा खातिर तो बोल ना।
तो देखिए, हेडलाइन है कि टल सकती है सेना भर्ती की लिखित परीक्षा, है ना, टल सकती है सेना भर्ती की लिखित परीक्षा। तो ये कब का है, किसका है, इसको थोड़ा सा बारीकी से हम लोग देखते हैं, है ना, क्या बताया गया, क्या नहीं बताया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या बताया जा रहा है, क्या नहीं बताया जा रहा है। तो चलिए देखते हैं, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, बारीकी से देखिएगा। इसे ऑफिशियल एक तरह से जो बताया गया है, ठीक है, ये शुक्रवार का पेपर है, तो उसमें क्या बात हुआ था, है ना, तो इस शुक्रवार का बात हुआ है और शनिवार के पेपर में ये आ चुका था। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि क्या बताया जा रहा है।
जो नहीं जाके
चलिए ठीक है, इसको थोड़ा सा कम कर लेते हैं। देखिए, बताया जा रहा है इसमें कि निशांत यादव लखनऊ से ये बातचीत हुआ है, तो बोल, बोला जा रहा है कि देश भर में 26 अप्रैल को एक साथ होने वाली सेना भर्ती की लिखित परीक्षा स्थगित, स्थगित करने की तैयारी है। फिर से एक बार देख लेते हैं, कह रहा है कि निशांत यादव के द्वारा, ये देखिए लखनऊ, कि देश भर में 26 अप्रैल को एक साथ होने वाली सेना भर्ती की लिखित परीक्षा स्थगित करने की तैयारी है। यहाँ तक बताया गया कि स्थगित करने की तैयारी है। क्यों है भाई? तो ये इसमें बताया जा रहा है कि कोरोना वायरस के, कोरोना वायरस, कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण, कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण और Lockdown, जो हम लोग घर में रह रहे हैं, कोई काम नहीं हो रहा है, आर्मी का भी हर काम रुक चुका है, वहाँ पर भी कोई वर्क नहीं हो रहा है, तो इसके कारण जो आर्मी का भर्ती होने वाला था एग्ज़ाम और मेडिकल जो चल रही थी कुछ लोग को, उसके बारे में बताया जा रहा है। Lockdown के बीच बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों को मेडिकल रिव्यू यानी री मेडिकल जिनका था, रिव्यू वही हुआ, यानी री मेडिकल जिनका था ना होने के कारण उनका री मेडिकल क्लियर नहीं हो पाया है, जिसके कारण होने के कारण अब क्वाइंड है ना, फिर आगे देखते हैं क्या बता रहा है। अब क्वाइंड परीक्षा यानी सी ए ई, ठीक है, कंबाइंड, कंबाइंड जो एक साथ होने वाला था, ठीक है, कंबाइंड प्रवेश परीक्षा, ठीक है, 26 अप्रैल को नहीं हो सकेगी। रक्षा मंत्रालय ने शुक्रवार को देश के सभी जनरल भर्ती, है ना, जनरल भर्ती मुख्यालय के डीजी, एडीजी एवं अन्य सेना, ठीक है, देखिए 26 अप्रैल को नहीं हो सकेगी। रक्षा मंत्रालय ने शुक्रवार को, बोले ना अभी कि शुक्रवार को ये बात हुआ था सभी जनरल के साथ, ठीक है, जो भी हमारे मुख्यालय के हेड थे उनसे बात किए हैं रक्षा मंत्री, और वो शुक्रवार को बताए तो शनिवार को पेपर में आ चुका है, है ना। तो इसमें डीजी एवं अन्य सेनाधिकारियों की बैठक बुलाई गई थी, ठीक है, सभी को यहाँ पे बैठक बुलाया गया था डीजी को, है ना, शुक्रवार को। कब बुलाया गया था? शुक्रवार को। तो यही इसीलिए यहाँ पर नहीं हो सकता है छब्बीस तारीख को। अब Lockdown जब ख़त्म होगा तब इसका घोषणा किया जाएगा कि कब आपका एग्ज़ाम होगा, कि इकतीस मई को होगा या और। तो इकतीस मई को ऐसे नोटिस में शो कर रहा है, ठीक है, ज्वाइन इंडियन आर्मी पर, कि 26 अप्रैल को होने वाली एग्ज़ाम को 31 मई को लिया जाएगा। तो देखिए अभी तक क्लियर नहीं है, ठीक है, अभी तक क्लियर नहीं है। आप लोग अपना मेहनत करते रहें, आप लोग का एग्ज़ाम होगा, है ना। और री मेडिकल जो भी बचे हुए हैं छात्र, उनका री मेडिकल भी होगा। लोग में हल्ला है कि री मेडिकल वाले को अब नहीं लेगा, ये करेगा वो करेगा, तो वो सब री मेडिकल वाले टेंशन नहीं लीजिए, अपना पढ़ाई जारी रखिए और मेहनत करिए, आपका री मेडिकल होगा। सेना का भर्ती है, है ना, ये आपका दिक्कत नहीं करेगी, ठीक है। तो आप लोग Lockdown को पालन करते हुए आप लोग पढ़ें और मेहनत करें और अपना फिजिकल मेडिकल बचा के रखें, अपना पढ़ने में तैयारी करते रहें। तो इस चैनल पे आपको रोज़ पर डे जीके और मैथ का भी क्वेश्चन बन के मिल रहा है, तो आप उसे देखें और बारीकी से करें, ठीक है। तो बस आज इतना ही तक। जय हिंद, जय भारत। नए वीडियो के साथ फिर मैं हाजिर होऊंगा और नए तरीके से।